कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने छत्तीसगढ़ की राजधानी नवा रायपुर में हुए पार्टी के पिचासीवें महाधिवेशन में रविवार को केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर तीखा हमला बोला। महाधिवेशन के तीसरे दिन राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा का जिक्र करते हुए कुछ मौकों पर भावुक हुए। उन्होंने कारोबारी गौतम अडानी को लेकर केंद्र सरकार से सवाल पूछे। उन्होंने चीन नीति को लेकर भी सरकार की आलोचना की। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने केंद्र सरकार पर लोकतांत्रिक परंपराओं को कमजोर करने का आरोप लगाया। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने विपक्ष की एकजुटता की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि जिन लोगों को लगता है कि देश की राजनीति में गलत हो रहा है, कांग्रेस उन्हें मंच देगी। महाधिवेशन के अंतिम दिन कांग्रेस नेताओं ने बताया कि महाधिवेशन में भारत जोड़ो यात्रा टू को लेकर भी चर्चा हुई। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने छत्तीसगढ़ की राजधानी नवा रायपुर में पार्टी के पिचासीवें महाधिवेशन में रविवार को केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर तीखा हमला बोलते हुए महाधिवेशन के तीसरे दिन राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा का जिक्र किया। कुछ मौकों पर वो भावुक भी हुए। उन्होंने कारोबारी गौतम अडानी को लेकर केंद्र सरकार से सवाल पूछे। उन्होंने चीन नीति को लेकर भी सरकार की आलोचना की। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने केंद्र सरकार पर लोकतांत्रिक परंपराओं को कमजोर करने का आरोप लगाया। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने विपक्ष की एकजुटता को अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि जिन लोगों को लगता है कि देश की राजनीति में गलत हो रहा है, कांग्रेस उन्हें मंच देगी। महाधिवेशन के अंतिम दिन कांग्रेस नेताओं ने बताया कि महाधिवेशन में भारत जोड़ो यात्रा पार्ट टू को लेकर भी चर्चा हुई। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नीरज पंचोली। आप देखना शुरू कर चुके हैं NAZAR TODAY. भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस के तमाम आरोपों को खारिज करते हुए कहा कि कांग्रेस चाहे जितना नकारात्मक राजनीति का प्रयास करे, लेकिन आज विश्व जानता है कि भारत की क्षमता क्या है। पार्टी ने यह आरोप भी लगाया कि गांधी परिवार बिना जिम्मेदारी के सत्ता चाहता है। कांग्रेस महाधिवेशन में शनिवार को पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी ने बतौर अध्यक्ष अपने कार्यकाल का जिक्र भी किया। कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने कांग्रेस कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि भारत जोड़ो यात्रा का जो जिक्र है, उन्होंने इस जिक्र को दोहराते हुए कहा कि चार महीने की इस यात्रा में उन्हें बहुत कुछ सीखने को मिला। राहुल गांधी ने कहा कि भारत जोड़ो यात्रा के दौरान जब वो लोगों से मिलते थे तो लोग उनका हाथ पकड़ते थे, उनसे गले मिलते थे, उनका दुख मैं समझ जाता था, मेरे बिना कुछ कहे ही वो मेरा कहा समझ जाते थे। गांधी ने बीच में भावुक भी हुए। उन्होंने चुनाव के समय सरकारी घर को छोड़ने का किस्सा साझा किया। राहुल गांधी ने कहा कि बावन साल हो गए हैं, मेरे पास घर का घर नहीं है, आज तक घर नहीं लिया। हमने परिवार का जो घर है वह इलाहाबाद में है और वो भी मेरा घर नहीं है। भारत जोड़ो यात्रा के समय मेरे आगे पीछे जो खाली जगह थी उसे मैंने घर की तरह देखा और एक घर मेरे साथ लगातार चल रहा था। राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के कश्मीर से जुड़े संस्मरणों को साझा किया।
और वह साझा करते हुए कहते हैं कि संसद में प्रधानमंत्री ने कहा कि मैंने जो भी कर लाल चौक पर तिरंगा फहराया था, राहुल गांधी ने कहा मैंने सोचा कि हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को बात समझ में नहीं आई, प्रधानमंत्री को फर्क समझ में नहीं आया। नरेंद्र मोदी जी ने बीजेपी के 15-20 लोगों के साथ जाकर लाल चौक पर तिरंगा फहराया। भारत जोड़ो यात्रा ने लाखों कश्मीरी युवाओं के हाथ से तिरंगा फहरवाया। हमने हिंदुस्तान की भावना, इस झंडे की भावना जम्मू कश्मीर के युवाओं के अंदर डाली है। आपने इस झंडे की भावना जम्मू कश्मीर के युवाओं से छीन ली थी और ये फर्क है आप में और हम में। राहुल गांधी की ने सरकार की चीन नीति को लेकर भी सवाल उठाए। उन्होंने कहा, कुछ दिन पहले इंटरव्यू में एक मंत्री, विदेश मंत्री एस जयशंकर को कोट करते हुए उन्होंने कहा कि चाइना की economy हिंदुस्तान की economy से बड़ी है, तो हमें उससे कैसे लड़ सकते हैं। आज अंग्रेज हम पर राज करते थे तो क्या उनकी economy हमारी economy से छोटी थी? इसका मतलब जो आपसे शक्तिमान है आप उनसे लड़ो मत, जो कमजोर हैं उनसे ही लड़ो। इसके कायरता कहा जाता है। राहुल गांधी ने इसे सावरकर की विचारधारा बताते हुए, अगर जो आपके सामने आपसे तगड़ा है, आपसे बड़ा है, आपसे मजबूत है, तो आप उसके सामने अपना सिर झुका दो, अपना मत्था टेक दो। राहुल गांधी ने आक्रामक तरीके से कहा, क्या इसको नेशनलिज्म कहते हैं? क्या इसे राष्ट्रवाद कहते हैं? इसको देशभक्ति कहते हैं क्या? ये कौन सी देशभक्ति है जो आपसे कमजोर है उसे मारो और जो आपसे मजबूत है उसके सामने झुक जाओ। राहुल गांधी ने महात्मा गांधी के सत्याग्रह का उल्लेख करते हुए कहा कि महात्मा गांधी सत्याग्रह की बात करते थे। सत्याग्रह का मतलब सदा सत्य के रास्ते पर चलना, उस रास्ते को कभी नहीं छोड़ना। इनके लिए एक नया शब्द है आरएसएस बीजेपी वालों के लिए, हम हैं सत्याग्रही हैं, वो हैं सत्ताग्रही हैं। ये सत्ता के लिए कुछ भी कर सकते हैं, ये किसी से भी मिल जाएंगे, किसी के सामने भी झुक जाएंगे। सत्ता के लिए राहुल गांधी ने अडानी समूह को लेकर भी सरकार को घेरने की कोशिश की है। वह कहते हैं कि संसद में मैंने पूछा कि 609 नंबर से दूसरे नंबर पर कैसे पहुंचता है माननीय प्रधानमंत्री जी का मित्र। मैंने नरेंद्र मोदी जी से पूछा कि आपका अडानी जी से रिश्ता क्या है। राहुल आगे कहते हैं कि पूरी की पूरी सरकार, सारे के सारे मंत्री अडानी की रक्षा में लग गए और कहने लगे कि जो अडानी पर आक्रमण करता है वो देशद्रोही है। मतलब अडानी जी देश के सबसे बड़े देशभक्त बन गए। बीजेपी और आरएसएस इस व्यक्ति की रक्षा कर रही है। सवाल ये उठता है कि रक्षा आखिर क्यों कर रही है, क्या है इस अडानी में? राहुल ने अडानी समूह की कथित शेल कंपनियों को लेकर सवाल भी उठाया है। आखिर इनकी जांच क्यों नहीं की जा रही है? इसकी जेपीसी की जांच क्यों नहीं करवाई जा रही है? नरेंद्र मोदी कह सकते हैं कि अडानी से मेरा कोई रिश्ता नहीं है, मगर रिश्ता है। राहुल गांधी कहते हैं कि अडानी जी और मोदी जी एक हैं और पूरा देश एक धन एक व्यक्ति के हाथ में जा रहा है। Airport, ports, defence, infrastructure, agriculture, storage, Himachal Pradesh में सेब, कश्मीर में सेब, पूरा का पूरा धन एक व्यक्ति के हाथ में जा रहा है। राहुल गांधी आगे कहते हैं कि आज़ादी की लड़ाई में भी ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ हुई थी, वो भी एक कंपनी थी, उस कंपनी ने भी हिंदुस्तान का सारा का सारा धन, सारा का सारा इंफ्रास्ट्रक्चर, पोर्ट्स, सारा का सारा उठा लिया था। इतिहास दोहराया जा रहा है, ये देश के खिलाफ काम हो रहा है और देश के खिलाफ काम होगा तो कांग्रेस पार्टी इसके विरोध में हमेशा खड़ी रहेगी और इसके खिलाफ लड़ जाएगी। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कांग्रेस सरकार पर पैच। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने सरकार पर लोकतांत्रिक परंपराओं को कमजोर करने का आरोप लगाया। वह कहते हैं कि आज केंद्र में लोकतांत्रिक सरकार नहीं है। खड़गे आरोप लगाते हुए कहते हैं कि हमें संसद सदन में गरीबों की, महिलाओं की और अनुसूचित जाति जनजाति की बात करने की आज़ादी नहीं है। वह आगे कहते हैं कि राज्यसभा में मेरा भाषण और लोकसभा में राहुल जी का भाषण हटा दिया जाता है। हमें कोई गलत शब्द नहीं बोला, हमने सिर्फ और सिर्फ अडानी पर सवाल पूछा था। इस पर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर भी तीखा हमला बोला और कहा कि कांग्रेस का काम ऐसे लोगों को मंच देना है जो देश की राजनीति को देखकर समझ रहे हैं कि कुछ गलत हो रहा है। प्रियंका गांधी ने पार्टी और विपक्ष को एकजुट होने पर भी जोर दिया है। प्रियंका गांधी कहती हैं कि भारत जोड़ो यात्रा ने लोगों को हिम्मत दी है। कश्मीर में भारत जोड़ो यात्रा के दौरान महिलाओं ने मुझे बताया कि तीन सालों में उनकी घर से बाहर निकलने की हिम्मत नहीं हुई। इस यात्रा ने उन्हें हिम्मत दी और वह महिलाएं बाहर निकल के आई। यह हिम्मत दिलाने का काम कांग्रेस का काम है। जो देश की राजनीति को देखकर समझ रहे हैं कि जो हो रहा है वह ठीक नहीं है, उन्हें एक प्लेटफॉर्म देना है, उनकी आवाज़ को बुलंद करना हमारा काम है। जो नहीं समझ रहे हैं उनके पास भी जाना और जो समझना चाह रहे हैं उनको समझाने का काम हमारा है। हमें अपने गिले शिकवे अलग करने होंगे और एकजुट होकर लड़ना होगा। प्रियंका ने पार्टी और विपक्ष की एकजुटता पर भी जोर दिया। वह कहती है कि हमसे एकजुट होने की उम्मीद है। जिन्होंने भी पार्टियां हैं, दल हैं, लोग हैं जिनकी विचारधारा इसके विपरीत हैं, वो एक साथ आएं और एकजुट होकर लड़ें। सभी से उम्मीद है, लेकिन सबसे ज्यादा उम्मीद आज कांग्रेस पार्टी से है। उधर भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस ने अधिवेशन में एक के बाद एक नेता दावे करते रहे कि भारत बर्बाद हो गया, लेकिन आज दुनिया भारत की क्षमता को देख रही है। भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता संबित पात्रा ने गांधी परिवार पर निशाना साधते हुए कहा, गांधी परिवार बिना जिम्मेदारी के सत्ता चाहता है, वो जिम्मेदारी लेंगे नहीं, लेकिन सत्ता का चाहना उनका लाजमी है।
ऐसा कहने को तो खड़गे जी अध्यक्ष है, लेकिन पूरा का पूरा सत्र गांधी परिवार के इर्द गिर्द ही चल सका है। राहुल गांधी को जवाब देते हुए पात्रा कहते हैं कि हिंदुस्तान आज उभरता हुआ सितारा है। आप कितनी भी नकारात्मक राजनीति का प्रयास कर लें, लेकिन आज विश्व जानता है कि भारत की क्षमता क्या है, इसलिए आपको भारत की चिंता नहीं करनी चाहिए। आपको भारत की तो क्या, और तो और ये भारत को जानने का प्रयास करना चाहिए। इसी तरह की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए NAZAR TODAY.